Very good morning students. Students next video आपकी <clears throat> नेक्स्ट लेक्चर बना रहे हैं। Assignment problem पे हमने दो टाइप की थी। फर्स्ट टाइप क्या थी कि आपकी सिंपल Assignment problem दे रखी थी। हम <clears throat> सबसे पहले क्या करते हैं Assignment problem सोल्व करने के लिए, आपके पास जो भी Assignment problem दी हुई है उसकी जो कॉस्ट मैट्रिक्स बनेगी वो क्या होनी चाहिए थी, स्क्वेयर होनी चाहिए थी। अगर वो स्क्वेयर नहीं है तो वो एक unbalanced Assignment problem में चली जाती थी, लेकिन अगर वो स्क्वेयर है तो वो Assignment problem आपके पास बैलेंस Assignment problem थी। अब Assignment problem को सोल्व करने के लिए हमने सबसे पहले क्या किया था कि सबसे छोटे एलिमेंट को, हर रो से सबसे छोटे एलिमेंट को घटा दिया था। इसी तरह उसके बाद हमने कॉलम में देखा जो सबसे छोटा एलिमेंट है उससे हमने उसको सब्ट्रैक्ट कर दिया। उसके बाद हमने स्क्वेयर बनाने की कोशिश की। <clears throat> जब हर रो के पास जीरो अवेलेबल थी तो हमने क्या किया कि जिस रो के पास सिंगल सिंगल जीरो है उन पे हमने स्क्वेयर बनाया और उनके कॉरस्पॉन्डिंग जो कॉलम थे उन कॉलम्स पे हमने क्या कर दिया, क्रॉस कर दिया। क्रॉसपोंडिंग कॉलम्स पे जो जीरो थी उन जीरोस पे क्या कर दिया हमने, क्रॉस मार्क कर दिया। अगर इस तरीके से हर रो के पास यदि एक स्क्वायर मिल जाता था तो वही आपकी Assignment प्रॉब्लम्स की क्या थी, कॉस्ट आ जाती थी। जो भी आपके पास कॉस्ट निकालनी थी हमने उस तरीके की वो कॉस्ट आ जाती थी। अब दो प्रकार की Assignment प्रॉब्लम्स थी आपके पास। अब तक हम निकाल रहे थे मिनिमम <clears throat> कॉस्ट, जो भी मिनिमम जो भी चीज़ें निकाल रहे थे हम, आगे आपके पास maximum भी आएगी। उससे पहले हम एक पढ़ लेते हैं very important topic, typical Assignment problem. कुछ typical Assignment प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे an airline states operate seven days a week. एक एयरलाइंस है, ऑपरेट करती है सात दिन एक वीक में। Has a table, has a table time नहीं, टाइम टेबल लिखो, has a time table shown below. जो क्रूज हैं must have a minimum layover of six hours. ये कह रहा है कि जो क्रूज मेंबर है उनका कम से कम मिनिमम ले ओवर है। ले ओवर का मतलब एक जगह ठहरना, मतलब एक जगह जैसे, अ, मान लिया यहाँ से कोई एयरप्लेन उड़ी है, अ, दिल्ली से कोई उड़ी, और ये दिल्ली और कोलकाता का ही है तो इसी को चलते हैं, दिल्ली से कोई, अ, आपके पास डिपार्चर हुई और कलकत्ता में अराइवल हुई और अगली दिन वो कलकत्ता, अ, कोलकाता से चलेगी, डिपार्चर होगी, तो जो बीच का टाइम हो गया वो आपका कहलाता है layover time. Obtain the pairing pairing of flights that's minimize. अब देखो मिनिमाइज का क्वेश्चन जहाँ आएगा वो सिंपल आपकी जो Assignment problem हम सोल्व कर रहे थे वो थी। अब आगे मैक्सिमाइज की भी आएंगी, वो करेंगी तो किस तरीके से करने हैं वो अलग आएगा। Layover time away from home for any given pair the crew will be based on the city that results in the smaller layover. ये दिया हुआ है आपके पास कि जब दिल्ली टू कोलकाता होया, मतलब दिल्ली से डिपार्चर और कोलकाता जब अराइवल थी तो फ्लाइट नंबर वन सात बजे चलती है, नौ बजे वो कोलकाता पहुँच जाती है। फ़्लाइट नंबर टू नौ बजे चलती है, ग्यारह बजे पहुँच जाती है। फ़्लाइट नंबर थ्री एक तीस पे चलती है, तीन तीस पे पहुँच जाती है और flight number four seven thirty पे चल के नाइन थर्टी पे पहुँच जाती है। अब <clears throat> Kolkata से वापस दिल्ली आना है तो कोलकाता टू दिल्ली का डिपार्चर और अराइवल टाइम क्या है? डिपार्चर टाइम है नौ बजे चलती है। फ़्लाइट नंबर अब बदल गया है, एक सौ एक हो गया है। कोलकाता से चलेगी वो फ़्लाइट नंबर एक सौ एक, दिल्ली से चलेगी वो फ़्लाइट नंबर वन। कोलकाता से चली नौ बजे से ग्यारह बजे, एक सौ दो नंबर फ़्लाइट दस बजे के बाद बारह बजे पहुँचती है। उसके बाद 103 नंबर फ़्लाइट तीन बजे चलती है, पाँच तीस पे, तीन तीस पे चलती है, पाँच तीस पे पहुँच जाती है। 104 नंबर फ़्लाइट आठ पे चलती है और दस पे वो पहुँच जाती है। तो आपके पास दो तरीके के टाइम हो गई। एक तो अब आपको निकालना क्या है, मिनिमम ले ओवर टाइम। आपको मिनिमम ले ओवर टाइम छः आवर्स का दिया है, कम से कम इतना तो रहेगा ही रहेगा। तो आपको निकालना क्या है, देखो जब हम ले ओवर टाइम निकालेंगे तो आपके पास दो तरीके के ले ओवर टाइम आएँगे। एक तो नौ बजे से नौ बजे जब वो कलकत्ता पहुंच गई और डिपार्चर नौ बजे जब वो कलकत्ता से वापस दिल्ली के लिए चलेगी तो बीच का टाइम। एक फिर वो दिल्ली जब ग्यारह बजे पहुंच गई और उसके बाद सात बजे वापस दिल्ली से चलेगी तो वो बीच का टाइम। तो आपके पास दो तरीके के टाइम आएंगे ले ओवर टाइम। उनसे हम क्या करेंगे, आपका मिनिमम ले टाइम बनाएंगे दोनों को देखते हुए और फिर उसके बाद Assignment problem को सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं जब दिल्ली से चली थी और कलकत्ता पहुंचने पे जो दिल्ली बेस, जब क्रू बेस जब दिल्ली से चला था तब ले ओवर टाइम क्या आया। देखो नौ बजे से नौ बजे तक, नौ ए एम पे चली, अगले दिन वो नौ ए एम पे फिर से डिपार्चर होगी। नौ ए एम पे पहुंची कलकत्ता में, सात बजे चली दिल्ली से, कलकत्ता नौ बजे नौ बजे पहुंच गई सुबह सुबह, और फिर अगली सुबह नौ बजे वो कहाँ से डिपार्चर होगी, कलकत्ता से डिपार्चर होगी, फ्लाइट नंबर एक सौ एक। तो नौ से नौ कितने घंटे हो गए आपके पास, ट्वेंटी फोर आवर्स। तो ट्वेंटी फोर आवर्स हम यदि इनको मिनट्स में मान लें कि एक यूनिट बनाना चाह रहे हैं हम, तो ट्वेंटी फोर आवर्स में आपके फोर फोर्टीन फोर्टी कितने हो गए, मिनट्स हो गए। सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर लिया। इसके बाद देखो ये था फ्लाइट नंबर वन और 101 के बीच का। अब फ्लाइट नंबर वन और 102 के बीच का निकाल लो, चाहे फ्लाइट नंबर टू और 101 के बीच का। फ्लाइट नंबर टू 11 बजे और 9 बजे ये चली है। 11 से 9 के बीच का ले ओवर टाइम कितना हो गया, 11 से 9 के बीच का टाइम हो गया आपके पास कितना, दो घंटे कम हो गए, तो 22 आवर्स, 22 आवर्स के हमने मिनट बना लिए, कितना आ गया 1320 मिनट्स। इसके बाद तीन तीस, तीन तीस से नौ बजे के बीच का टाइम निकाला 150 मिनट्स, और नौ तीस से नौ बजे का सिक्स नाइन। तो इस तरीके से हमने सारा निकाला। जब हम फ्लाइट नंबर वन और 101 की बात कर रहे थे वो निकाला। अब फ्लाइट नंबर टू और 102 की बात करेंगे, <clears throat> flight number two और 102 के बीच का टाइम, 101 के बीच का टाइम, 103, 104, तो पूरी टेबल बना लोगे इस तरीके से। जो भी ले ओवर टाइम बनेगा आप निकाल सकते हो। नौ से नौ कितने घंटे हुए, नौ से दस कितने घंटे हुए, नौ से तीन तीस कितने घंटे हुए, नौ से आठ कितने घंटे हुए, उनको मिनट्स में बना के हमने क्या बना ली, एक टेबल बना ली। अब करते हैं कि जब हम कलकत्ता से दिल्ली चले, मतलब दिल्ली से जब हम वापस मतलब कलकत्ता से जब हम वापस दिल्ली के लिए चले और दिल्ली से फिर अगले दिन फिर कलकत्ता के लिए चलेंगे तो बीच का जो ले ओवर टाइम हुआ वो कितना हुआ, ठहराव का टाइम कितना हुआ। तो पहले क्या करते हैं, ये जो टेबल बनाई है इसका ही लिख रखा है मैंने, we construct a table for layover time between the flights when crew member is base in Delhi, we consider one minute equal to one unit. हम एक मिनट को एक यूनिट मान के चल रहे हैं तो चौदह चालीस यूनिट हो गई इस तरीके से, ये पंद्रह सौ यूनिट, ये थ्री नाइन्टी यूनिट, ये सिक्स सिक्सटी यूनिट। उसके बाद कह रहा है Since the crew members have a minimum layover of 6 hours 360 minutes between flights, the layover time between flights 1 and 101 is 24 hour. ये मैंने बताया भी था आपको, वन और 101 के बीच का कितना लेआवर टाइम हो गया, 9 से 9, 24 आवर्स, और 24 आवर्स से हमने निकाले कितने हो गए, 1440 मिनट, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। इस तरीके से आप सारा लेआवर टाइम निकालोगे। उसके बाद दूसरे वाला लेआवर टाइम निकालते हैं, layover time when crew base in Kolkata. जब कोलकाता के अंदर क्रू बेस था, कोलकाता से और जब दिल्ली के लिए चले तो दिल्ली से दिल्ली जो बीच के टाइम रहेगा, मतलब दिल्ली के बाद अगले दिन जब दिल्ली से चलेगी तो वो बीच का जो टाइम रहेगा वो हमने निकाल लिया। जैसे फर्स्ट में आया था आपके पास क्या, ये देखो 11 बजे चली यहाँ से और 7 बजे पहुँच गई, तो 11 से आपका 11 कितना घंटा हो गया, 11 से ग्यारह से 11 करेंगे तो 24 आवर्स और 4 घंटे कम कर देंगे तो आपका आ जाएगा कितना, 20 आवर्स। तो 20 आवर्स के हमने मिनट बनाए कितने आ गए आपके पास, 1200। इसी तरीके से हमने सारे निकाल लिए, ये भी टेबल बन गई आपके पास। अब हमें करना क्या था, we now construct a table for minimum layover time. दोनों टेबल से जहाँ जहाँ मिनिमम है वो ले लेंगे। जैसे फर्स्ट का 101 पे 1440 है, यहाँ पे फर्स्ट का 101 पे 1200 है, तो 1200 को लिखेंगे हम। इसी तरीके से जिसमें मिनिमम होगा, जिस पोजीशन पे जो मिनिमम है वो ले लेंगे। 1320 है यहाँ पे, यहाँ पे आपके पास 1320 है तो 1320 ही रह जाएगा। अगले में यहाँ पे आपके पास 1050 दिया हुआ है, इस वाली टेबल के अंदर 1590 है तो 1050 को ले लेंगे। सारा मिनिमम टाइम निकाल लिया हमने। मिनिमम टाइम निकालने के बाद अब देखो ये आपके पास एक Assignment problem बन गई। अब सिंपल उसी तरीके से Assignment problem क्या, हर रो से क्या करना है हमने, देखो मिनिमम लेआउट टाइम इसने कहा था कि आप पहले मिनिमाइज करिए, मिनिमम लेआउट टाइम निकाल लिया, उसके बाद इस Assignment problem को सोल्व करिए। तो हमने मिनिमम लेआउट टाइम निकाल लिया हर फ्लाइट्स का, बिटवीन हर फ्लाइट्स के बीच में जो भी। तो हमने क्या किया, अब <clears throat> अब Assignment problem बनने के बाद अब आपको क्या करना है, स्मॉलेस्ट एलिमेंट घटाना है हर रो से। देखिए इस रो में 390 सबसे छोटा एलिमेंट है, 390 घटा दीजिए। 390 घटाने पे आपके पास ये बन जाएगा। नेक्स्ट में 540 सबसे छोटा है दूसरी रो में, वो घटा दीजिए। उसके बाद तीसरी रो में आपके पास 930 है, वो घटा दीजिए। फोर्थ रो में आपके पास क्या है, फोर्थ रो में आपके पास 450 है, वो घटा दीजिए। तो आपके पास ये आ गया क्या, रो घटाने के बाद अब Assignment problem किस तरीके से सोल्व करते हैं वो आप मेथड समझते हो पहले, क्योंकि बैलेंस अब बनने के बाद आप निकाल सकते हो आराम से। फिर कॉलम में से देखना सबसे छोटा एलिमेंट हमने क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। कॉलम में से सब्ट्रैक्ट कर दिया। नेक्स्ट अब आपका स्टेप होगा कि आपको स्क्वायर बनाने हैं जहाँ जहाँ सिंगल जीरो हो जाए। सिंगल जीरो इस रो में है तो ये स्क्वायर बन जाएगा, इस रो में सिंगल, इसके कोरस्पॉन्डिंग कोई भी जीरो नहीं है तो कोई क्रॉस नहीं होगी। इस रो में ये सिंगल जीरो है तो ये क्रॉस बन जाएगा, ये स्क्वायर बन जाएगा और ये आप क्या कर दोगे, क्रॉस कर दोगे। जैसे ही इसको क्रॉस करोगे आप देखोगे थर्ड रो में और कोई जीरो नहीं बची है। तो अब क्या करना पड़ेगा आपको, अब आपको मिनिमम नंबर ऑफ हॉरिजेंटल और वर्टिकल लाइन्स कर खींचनी है जो कि सारी जीरोज को क्या कर लें, कवर कर लें। तो यहाँ पे देखोगे कि इसमें सिंगल था तो ये हमने स्क्वायर बना दिया, इसके नीचे कोरस्पॉन्डिंग कोई जीरो है नहीं तो काटने की जरूरत है नहीं। इस वाली में ये स्क्वायर बन गया, इसके कोरस्पॉन्डिंग ये जीरो है तो इसको हमने काट दिया। इस कॉलम, इस जीरो के कोरस्पॉन्डिंग कॉलम में ये जीरो है तो इसको काट देंगे। अब काट दिया तो थर्ड रो में कोई जीरो बची नहीं जिस पे हम स्क्वायर बना सके, तो ये आपका क्वेश्चन ऐसे सोल्व नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, maximum minimum number of vertical और हॉरिजेंटल लाइन खींचनी है जो कि सारी जीरोज को क्या कर ले, कवर कर ले। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, हॉरिजेंटल और वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर दी, सारी जीरो कवर हो गई। अब क्या करते थे इस क्वेश्चन में कि जो अनकवर्ड एलिमेंट बच गए उनमें सबसे छोटा एलिमेंट देख के जो अनकवर्ड एलिमेंट्स हैं उनमें से तो घटा देना है, और जो आपके पास जो कॉमन एलिमेंट्स बनेंगे मतलब हॉरिजेंटल और वर्टिकल्स लाइंस के बीच में जो आए होंगे, जैसे ये वाला एलिमेंट आया, यहाँ पे वर्टिकल्स में भी आया, हॉरिजेंटल में भी आया, ये वाला एलिमेंट वर्टिकल पे भी आया और हॉरिजेंटल में भी आया, इन एलिमेंट्स में से तो वो जो सबसे छोटा एलिमेंट था वो जोड़ देंगे इनमें तो, और बाकी जो अनकवर्ड एलिमेंट है, बाकी कवर्ड एलिमेंट को नहीं छेड़ना है। कवर्ड एलिमेंट में सिर्फ कौन आएंगे, जो कि दोनों पे आ रहे हैं, वर्टिकल पे भी और हॉरिजेंटल पे भी, दोनों पे कॉमन एलिमेंट बन रहे हैं, उनमें तो जोड़ देना है, और इनमें से क्या कर देना, अनकवर्ड एलिमेंट्स में से क्या कर देना, उसको घटा देना। जैसे सिक्सटी है, सिक्सटी को अब क्या करेंगे हम, ये कवर्ड था एज it is रखा, ये कवर्ड था एज it is रखा, ये आपके पास देखो कवर्ड है एज it is रखा, और ये कॉमन एलिमेंट था तो इसमें सिक्सटी ऐड कर दिया। दूसरी में ये अनकवर्ड है सिक्सटी घटाया, इसमें से सिक्सटी घटाया, इसमें सिक्सटी घटाया, ये कवर्ड है, इसको नहीं छेड़ेंगे, कवर्ड है और सिंगल बार है, ये अनकवर्ड है सिक्सटी घटाया जीरो, यहाँ से सिक्सटी घटाया, यहाँ से सिक्सटी घटाया, ये कवर्ड है, इसको नहीं छेड़ेंगे। अब यहाँ पे आ जाओ, ये सारे कवर्ड हैं। अब ये एलिमेंट क्या है, कॉमन एलिमेंट है जो कि वर्टिकल में भी आ रहा है हॉरिजेंटल में भी आ रहा है, तो इसमें सिक्सटी ऐड हो जाएगा, बाकी एज it is रख लेंगे। तो ये आपके पास बन गया। अब क्या करेंगे हम, हर रो पे स्क्वायर बनाना शुरू करेंगे। पहली रो पे बनाया, इसके कोरस्पॉन्डिंग कोई जीरो नहीं है तो कोई काटने की जरूरत नहीं है। दूसरी रो पे बनाया, इसके कोरस्पॉन्डिंग ये जीरो है तो यहाँ पे क्रॉस कर देंगे, इस कॉलम में जो भी जीरो आएंगी। अब तीसरी रो में एक ही जीरो बची तो इस पे स्क्वायर बना लिया, इसके कोरस्पॉन्डिंग जो भी है उसको काट देंगे। चौथी रो में एक बच गई। अब आप देखोगे आपका क्वेश्चन क्या हो चुका, सोल्व हो चुका। तो यहाँ से निकालोगे आप, देखो पहले का 103 है, दूसरे का 104 नंबर लेना है, तीसरे का आपको 101 नंबर लेना है और फोर्थ का क्या लेना है, 102 नंबर लेना है। तो आपको जो मिनिमम लेआउट टाइम था उनमें देखना है कि देखो मिनिमम लेआउट टाइम में पहले का आपको लेना है कितना, 103, तो पहले का 103 आ जाएगा 390। दूसरे का क्या लेना है, मिनिमम लेआउट टाइम में देखना है, कभी आप इन टेबल्स में देखने लग जाओ, मिनिमम की जो कॉमन टेबल आपकी बनी है उसके अंदर देखेंगे। दूसरे का आया था कितना, दूसरे का लेना है हमने कितना, 104, तो सेकंड का 104 ले लिया 540। इसी तरह तीसरे का 101 आ गया आपके पास 1050 और फोर्थ का 102 टाइम, तो मिनिमम लेआउट टाइम आ गया 2430 यूनिट। इसको मिनट में बनाएंगे तो कितना आ गया आपके पास, यूनिट बोल लो क्योंकि एक मिनट एक यूनिट के बराबर थी, तो 2430 मिनट्स हो गई और 2430 मिनट्स में हो गए 40 our 30 minutes, जो कि आपका आ गया क्या आंसर। तो इस तरीके से करनी है आपने typical problem solve. Typical problem में सिर्फ इतना सा होगा कि आपको पहले वो टेबल बनानी है जो दोनों की आपको कॉमन प्रॉब्लम निकाल, कॉमन जो सॉल्यूशन निकाल के दे, मिनिमाइज वाला जो सॉल्यूशन निकाल के दे। नेक्स्ट देखिए आपका, नेक्स्ट आती है आपकी मैक्सिमाइज Assignment problem. मैक्सिमाइज में क्या है, वो आपको दे देगा कि आपको maximum प्रॉफिट निकाल के देना है। अब maximum प्रॉफिट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, अगर आपके पास सिंपल आपके पास मान लिया Assignment problem दे दी कि मतलब आपके पास एक टेबल बना दी, स्क्वेयर टेबल बना के दे दी और सिंपल प्रॉब्लम दे दी, तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको सबसे बड़ा एलिमेंट छाटना है उस टेबल में और उस बड़े एलिमेंट को क्या कर देना है, हमने पूरी टेबल से सब्ट्रैक्ट कर देना है। पूरी टेबल को हमने उस बड़े एलिमेंट में से सब्ट्रैक्ट कर देना है। जैसे ही सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आपकी प्रॉब्लम मिनिमाइजेशन में कन्वर्ट हो जाएगी और मिनिमाइजेशन में कन्वर्ट होने के बाद आपका रूल यही है कि सिंपल Assignment problem जैसे सोल्व करते हैं वैसे ही हम क्या कर देंगे, सोल्व कर देंगे। जैसे आओ इसमें a firm produce four products, एक फर्म है जो फोर प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करती है। There are four operators who are capable of producing any of these four products. जो चार आपके पास ऑपरेटर हैं और चारों के चारों हर एक प्रोडक्ट्स बना सकते हैं। The processing time varies from operator to operator. Processing time varies करता है, मतलब कोई उस प्रोडक्ट को 15 मिनट में बना रहा है, कोई 20 मिनट में बना रहा है, कोई कम मिनट में बना रहा है, कोई ज़्यादा में बना रहा है। The firm records 8 hours a day and allow 30 minutes for lunch. ये फर्म करती है कि 8 घंटे हर ऑपरेटर को काम करना है और उसको 30 मिनट्स का 8 घंटे के दौरान क्या मिलेगा, लंच का टाइम फ्री हो जाएगा। The processing time in minutes, processing time जो दिया हुआ वो मिनट्स में है, and the profit for each of the products are given in the adjoining table. Profit यहाँ पे दे रखा है हर प्रोडक्ट के साथ। उसके बाद कह रहा है find the optimal assignment of the product to operator. Optimal assignment निकालना है, मतलब अब हमें क्या निकालना है, maximum प्रॉफिट निकालना है। maximum जब प्रॉफिट निकालेंगे तो ये मैक्सिमाइजेशन का क्वेश्चन हो गया। इसको कैसे सोल्व करेंगे, पहले तो हमें प्रॉफिट देखना है कि प्रॉफिट हो कितना रहा है टोटल टाइम पे, <clears throat> 8 घंटे काम करने के बाद।
अब देखो आठ घंटे में मिनट्स हो गई कितनी, देखो ये कह रहा है कि the processing time in minutes, कि पहला ऑपरेटर ए प्रोडक्ट बनाने के लिए एक प्रोडक्ट बनाएगा तो पंद्रह मिनट में बनेगा और एक प्रोडक्ट पे उसको आठ रुपये का प्रॉफिट है। दूसरा ऑपरेटर ए टाइप प्रोडक्ट बनाने के लिए दस मिनट लेता है, आठ रुपये का प्रॉफिट चल रहा है हर एक पे। तीसरा ऑपरेटर ए प्रोडक्ट बनाने के लिए पच्चीस मिनट लेता है, आठ रुपये का प्रॉफिट पर यूनिट दिया हुआ है। चौथा ऑपरेटर पंद्रह मिनट लेता है। इसी तरह सारे ऑपरेटर्स के सारे प्रोडक्ट्स का टाइम लिखा हुआ है और ये मिनट्स में लिखा हुआ है। तो एक चीज़ देखो, एक यूनिट वो पंद्रह पंद्रह मिनट में वो एक टाइप का प्रोडक्ट तैयार करता है, मान लिया ए प्रोडक्ट तैयार कर देगा, तो आठ घंटे में कितने तैयार करेगा, आठ घंटे में तैयार कर देगा वो कितने, आपके पास टाइम कितना है काम करने का, आठ घंटे में से थर्टी मिनट्स कम हो गए, तो पहले हम आठ घंटे निकालते हैं तो आ गए आपके पास कितने, फोर्टी एट मिनट्स, और थर्टी मिनट्स का करेगा वो लंच, तो आपके पास हो गए four fifty minutes, four fifty minutes हो गए। तो अब देखो कि कितने यूनिट्स वो प्रोडक्ट की बना देगा, पंद्रह मिनट में एक बनाता है तो फोर फिफ्टी मिनट्स में कितने बना देगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीस, तो तीस यूनिट बना देगा वो ए प्रोडक्ट की एक दिन में, कौन सा, पहला ऑपरेटर। इसी तरह दूसरा ऑपरेटर बना देगा कितनी, पैंतालीस यूनिट बना देगा। तीसरा ऑपरेटर बना देगा पच्चीस से डिवाइड कर लेंगे, चौथा ऑपरेटर पंद्रह से फिर डिवाइड कर लेंगे। पहला ऑपरेटर बी प्रोडक्ट नौ मिनट में बनाता है तो पैंतालीस जीरो से चार सौ पचास से डिवाइड करेंगे तो आ गया आपके पास पचास यूनिट। इसी तरह से हम सारी यूनिट्स निकाल लेंगे। उसके बाद देखो एक पे आठ रुपये का प्रॉफिट है, तो जब तीस यूनिट बन जाएंगी तो कितने का प्रॉफिट हो जाएगा, दो सौ चालीस रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। तो प्रॉफिट वाली टेबल बनानी है सबसे पहले हमें। देखो पहले हमने बनाया <clears throat> कि पहला तीस यूनिट बनाएगा, दूसरा पैंतालीस यूनिट बनाएगा, तीसरा एटीन यूनिट बनाएगा, चौथा थर्टी यूनिट्स बनाएगा। इसी तरह बी का निकाला था, सी का और डी का। फोर फिफ्टी से क्या करते हुए डिवाइड करते हुए हर एक जो आपके पास प्रोसेसिंग टाइम दिया हुआ था उस टाइम से हमने फोर फिफ्टी से डिवाइड करते हुए हर एक का यूनिट निकाल लिया कि एक आदमी एक दिन में इस प्रोडक्ट की इतनी यूनिट बनाएगा। अब उसके बाद आता है कि प्रॉफिट आपके पास दिया हुआ था कि ए वाले पे आठ रुपये का प्रॉफिट है, तो आठ से मल्टीप्लाई करेंगे सारे को तो आपके पास टोटल प्रॉफिट आ जाएगा एक दिन का। इसी तरह से पर यूनिट का प्रॉफिट आठ था तो तीस यूनिट का दो सौ चालीस रुपये प्रॉफिट, पैंतालीस यूनिट का कितना आ जाएगा, थ्री सिक्सटी यूनिट प्रॉफिट। इसी तरह से हमने सबको मल्टीप्लाई कर लिया, जो भी करस्पॉन्डिंग आपके पास प्रॉफिट दिया हुआ था, ये आठ दिया हुआ था, ये आपके पास सिक्स दे रखा था और ये आपके पास फाइव और ये फोर, तो इनको हमने मल्टीप्लाई कर लिया। मल्टीप्लाई करने के बाद अब ये यूनिट मैक्सिमाइजेशन में कन्वर्ट हो गई आपके पास maximum प्रॉफिट में। तो अब इसको क्या करेंगे, पहले मिनिमम में कन्वर्ट करेंगे। मिनिमम में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है कि हमने देखना है इस टेबल के अंदर सबसे बड़ा एलिमेंट कौन सा है। ये ध्यान रखना है कि मिनिमम जब assignment maximum assignment problem solve कर रहे हो तो ये रूल लगेगा। यहाँ तक तो देखो काम हमने जो करना था वो जो टेबल के अंदर दिया था वो काम है। अब Assignment problem सोल्व होगी तो maximum जब भी दिया होगा तो आप क्या करोगे, सबसे बड़ा एलिमेंट छाटोगे पूरी यूनिट में, साढ़े चार सौ, इस टेबल के अंदर सबसे बड़ा एलिमेंट 450 है। 450 को हम सबसे क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो टेबल आ जाएगी, तो अब ये Assignment problem किसमें कन्वर्ट हो गई, मिनिमाइजेशन में। और मिनिमाइजेशन में कन्वर्ट कन्वर्ट होते ही आप क्या करोगे, सिंपल रूल कि हर रो से स्मॉलेस्ट एलिमेंट को सब्ट्रैक्ट करके टेबल बना लोगे, फिर हर कॉलम से स्मॉलेस्ट एलिमेंट को सब्ट्रैक्ट करके टेबल बना लोगे, फिर उसके बाद आपको स्क्वायर बनाना है। देखो पहली वाली, इस वाली पे बात आते हैं, तो जब ये आपका पास आ जाएगा, जब हम यहाँ से करेंगे कि ये वाला जब हमने स्क्वायर बनाया, देखो इस रो में एक ही जीरो है तो इसको स्क्वायर बना लेंगे, इसके कोरस्पॉन्डिंग कॉलम को काट देंगे हम। काट दिया हमने, काटते ही फोर्थ रो में कोई जीरो नहीं बची। अब नहीं बची तो कोई स्क्वायर नहीं आएगा, स्क्वायर नहीं आएगा तो अब मेथड यहाँ से आगे चलेगा। क्या कि हम ड्रॉ करेंगे मिनिमम नंबर ऑफ हॉरिजेंटल और vertical lines to cover all the zeros. तो ड्रॉ कर दी हमने। अब क्या करना है, जो भी अनकवर्ड एलिमेंट्स हैं उसमें से सबसे छोटा एलिमेंट हटाना है। छोटे एलिमेंट को अनकवर्ड में से तो घटा देना है, और जो कॉमन एलिमेंट है जो वर्टिकल और हॉरिजेंटल दोनों पे आ रहे हैं, दोनों लाइंस के कॉमन एलिमेंट्स पे हम क्या कर देंगे, उसको जोड़ देंगे। तो सबसे छोटा चार है तो चार को घटा देंगे तो ये जीरो बन जाएगा, ये जीरो रहेगा ही, पच्चीस में से घटाया इक्कीस आ गया, ये आपके पास जीरो ही रहेगा। थर्टी फोर में से चार घटा दिया थर्टी, डेढ़ सौ में से चार घटा दिया एक सौ छियालीस, और चार में से चार गया जीरो, पच्चीस में से चार घटा दिया, आपके पास कितना आ जाएगा इक्कीस। तो ये आपके पास क्या आ गया अब, अब कॉमन एलिमेंट्स थे बीस, बीस में जुड़ गया चार, चौबीस और था जीरो, जीरो में जुड़ गया चार, तो चौबीस और चार। अब बनाएँगे स्क्वायर। देखो पहली वाली इस सेकंड वाली रो में एक ही जीरो, तो यहाँ पे स्क्वायर बनाए, इसके कोरस्पॉन्डिंग हमने काट दिए। उसके बाद आ जाओ, इसके कोरस्पॉन्डिंग कटने के बाद इसमें एक ही जीरो बची थी तो इस जीरो पे स्क्वायर बना दिया, इसके कोरस्पॉन्डिंग सारे काट दिए। तो अब ये सिंगल बची तो यहाँ पे स्क्वायर बन गया, ये वाली पे भी सिंगल बची तो यहाँ पे भी क्या बन गया स्क्वायर। हर रो के कोरस्पॉन्डिंग एक स्क्वायर बन गया। अब निकाल लेंगे उनकी पोजीशन। पहले का क्या है डी है, दूसरे का क्या है बी है, तीसरे का सी, और फोर्थ का कितना दे रखा है आपके पास ए। ये आने के बाद अब आपको maximum प्रॉफिट निकालना है। तो देखो यूनिट आ जाती है, अब आपको maximum प्रॉफिट कहाँ से मिलेगा, maximum वाली टेबल से। तो maximum वाली टेबल के अंदर आप देखोगे अब कि कहाँ कहाँ एलिमेंट रखे हुए थे। पहले ये maximum वाली टेबल है ना, maximum प्रॉफिट आपके पास ये दे रखा, तो पहले का तो था डी तीन सौ, दूसरे का आपके पास बी साढ़े चार सौ, तीसरे का देखो वहाँ पे देखते थे हम मिनिमम वाली में, क्योंकि हमें मिनिमम निकालना था, अब maximum निकालना है तो maximum वाली टेबल में देखेंगे। थर्ड का आ गया क्या कितना आपके पास, थर्ड का सी डेढ़ सौ और फोर्थ का आ गया कितना आपके पास ए दो सौ चालीस। तो टोटल आपके पास प्रॉफिट आ गया ग्यारह सौ चालीस। तो ये आपका आ गया आंसर। इसके बाद आता है बच्चों थर्ड टाइप आपके Assignment problem की, अनबैलेंस Assignment problem. अनबैलेंस में क्या दे रखी होगी, सिंपल सा क्वेश्चन है। अनबैलेंस में दे रखा होगा कि जो कॉस्ट मैट्रिक्स होगी उसके अंदर नंबर ऑफ आप बोल सकते हो प्रोसेसिंग यूनिट, या फिर आप बोल सकते हो कि जो आपके पास नंबर ऑफ सोर्स, जो आपके पास नंबर ऑफ सोर्स दिए हुए थे या फिर नंबर ऑफ डेस्टिनेशंस, सोर्स और डेस्टिनेशन यदि अलग-अलग है, मतलब आपके पास एक तरीके से स्क्वायर मैट्रिक्स नहीं दी हुई है, नॉन स्क्वायर मैट्रिक्स दे रखी है। जैसे यहाँ पे देखोगे आपके पास चार मेथड्स हैं, एक कंपनी है जो इंक्रीज करना चाह रही है अपनी प्रोडक्शन, मतलब मैक्सिमाइजेशन का क्वेश्चन है। वर्क सेंटर आपके पास तीन दे रखे हैं और मेथड्स आपके पास चार हैं, तो स्क्वायर मैट्रिक्स नहीं है। तो क्या करेंगे इसके अंदर, सबसे पहले तो ये मैक्सिमाइजेशन का क्वेश्चन है, तो मैक्सिमाइजेशन के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, maximum एलिमेंट छाटेंगे, इसमें ट्वेल्व है और उसको सब एलिमेंट से क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। सब एलिमेंट्स को maximum में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास टेबल बन जाएगी। ये ये तीन याद रखो अभी तक। अब उसके बाद करना क्या है हमें कि अनबैलेंस ट्रांसफॉर्मेशन प्रॉब्लम के अंदर हम देखेंगे कि या तो आपके पास नंबर ऑफ रोज ज़्यादा दे रखी होंगी, कॉलम कम दे रखी होंगी, या आपके पास कॉलम ज़्यादा दे रखी होंगी, नंबर ऑफ रोज कम दे रखी होंगी। तो जहाँ भी जो कम होगा हम एक डम्मी रो या फिर डम्मी कॉलम ऐड कर लेंगे। जैसे यहाँ पे कॉलम कम दिया हुआ है तो एक डम्मी कॉलम ऐड कर देंगे विद the zero cost. तो पहला तो हमने क्या किया कि यहाँ से maximum एलिमेंट को घटा दिया, मिनिमम में कन्वर्ट हो गई, उसके बाद एक डम्मी कॉलम हमने ऐड कर दिया with the zero zero cost देते हुए। अब ये स्क्वायर मैट्रिक्स बन गई। अब ये एक बैलेंस Assignment problem बन गई। अब इसको सोल्व करना है किस तरीके से, पुराने मेथड से। क्या करेंगे, सबसे पहले तो मिनिमम एलिमेंट्स को हर रो से क्या कर लेंगे हम, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फर्क पड़ेगा नहीं क्योंकि मिनिमम एलिमेंट जीरो ही है तो सेम टू सेम रह जाएगी सारी रो। अब हम कॉलम से भी करेंगे तो कॉलम से करेंगे तब फर्क पड़ेगा। सबसे छोटा दो है तो दो में से यहाँ से घटाया जीरो, ये बन गया दो, ये बन जाएगा आपके पास तीन, ये बन गया जीरो। यहाँ से जीरो है तो ये एज it is रहेगा। यहाँ से देखोगे आप फोर सबसे छोटा है तो फोर घटाया तो ये जीरो और ये वन आ गए, टू आ गए, जीरो और ये जीरो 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 रह जाएगा। उसके बाद हमने स्क्वायर बनाना है। स्क्वायर बनाते हुए अलग अलग आपके पास कर ही लेते हैं। चलो इसको <clears throat> करेंगे तो आपके पास टेबल क्या बन गई, देखो रो में तो कुछ चेंज हुआ नहीं था, तो कॉलम में क्या क्या चेंज आएगा आपके पास। कॉलम से जब हम सबसे छोटा एलिमेंट कोरस्पॉन्डिंग कॉलम से घटाएँगे तो यहाँ पे आपके पास ए बी सी डी लिखा हुआ है, मैंने बोल तो दिया था, मैं आपके पास डायरेक्ट लिख रहा हूँ वन टू थ्री और फोर। ये बन गया कितना, जीरो, दो घटाया तो ये बन गया दो, ये बन गया आपके पास तीन और ये बन गया जीरो। यहाँ से घटाने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि सबसे छोटा जीरो आपके पास दिया हुआ है। यहाँ से चार सबसे छोटा है तो घटाएँगे तो एक, दो और जीरो, और ये आपके पास दे रखी है जीरो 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 जीरो। अब कोशिश करेंगे हम कि पहले जो सिंगल सिंगल रो है, जिस जिस रो के अंदर सिंगल जीरो है उसको हम क्या बना लेंगे, स्क्वायर बना लेंगे। ये स्क्वायर बन गया, इसके कोरस्पॉन्डिंग हम काट देंगे। कोरस्पॉन्डिंग काट दिया तो इस रो के अंदर ये सिंगल जीरो है तो इस पर क्या बना लेंगे हम, स्क्वायर बना लेंगे। ये स्क्वायर बना लिया हमने। तो अब देखो इनमें से यदि हम कोई पे भी स्क्वायर बना लें, इसके कोरस्पॉन्डिंग कोई जीरो नहीं है तो कोई नहीं कटेगा। मान लिया मैंने यहाँ पे स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर बना लिया तो यहाँ पे जैसे स्क्वायर बनाया तो इसके कोरस्पॉन्डिंग ये कट जाएगी आपके पास।
ठीक है, अब आते हैं इस वाली पे। इस वाले के कोरस्पॉन्डिंग इस रो में यदि अब ये सिंगल जीरो तो यहाँ पे स्क्वायर बन गया तो ये आपके पास कट जाएगा। तो आपके पास चारों रो आ गई, चारों रो में क्या आ गया आपके पास, एक एक स्क्वायर बन गया। तो आप लिखोगे पहले का ए और दूसरे का डी, तीसरे का आपके पास बी और फोर्थ का आपके पास कितना आया सी। ये तो मैंने कहा था कि मान लो यहाँ बना लेते हैं, अगर हम यहाँ बना लेते स्क्वायर तो ये कट जाता और फिर जब ये कटते ही यहाँ पे स्क्वायर बन जाता, तो उस केस में क्या आ जाता वो भी देखो कि यहाँ पे अगर मैं मान लो मैं स्क्वायर बनाता, यहाँ पे स्क्वायर बनाते ही ये आपके पास कट जाता, ये कटने के बाद अब ये रो बच गई इसमें सिंगल जीरो तो ये स्क्वायर बनता, ये स्क्वायर बनता तो फिर ये कट जाता। तो अब आपके पास क्या आता, पहले का सी, दूसरे का डी रहेगा, तीसरे में कोई चेंज था नहीं तो तीसरे का बी रहेगा और फोर्थ का आ गया अब ए। तो दोनों से एक बार आंसर मैच करते हैं। देखो मैक्सिमाइज जो टेबल दी हुई थी उसके अंदर देखते हैं हम, मैक्सिमाइज जो टेबल दे रखी है आपके पास उसके अंदर क्या दे रखा है आपके पास, देखो डी के अंदर तो सारे जीरो रहने वाले हैं तो वो तो जीरो ही रहेंगे। तो पहले का आया था ए, तो पहले का ए मतलब पहले का आ गया टेन, दूसरे का डी, दूसरे का डी आ गया जीरो, तीसरे का आपके पास आया बी मतलब ट्वेल्व और फोर्थ का आया आपके पास सी मतलब एट। तो ये आ गए आपके पास कितने, टेन, ट्वेल्व और एट, बारह और आठ बीस और दस, कितना आ गया आपके पास तीस। इसी तरह जब हम यहाँ पे निकालेंगे तो पहले का आया आपके पास कितना सी, तो मतलब एट, दूसरे का आया आपके पास कितना डी जीरो, तीसरे का आया आपके पास बी ट्वेल्व और फोर्थ का आया आपके पास कितना ए, तो टेन, बारह और दस बाईस, बाईस और आठ कितना हो गया तीस। तो दोनों से आंसर सेम ही आना है, तो कंफ्यूज मत होना कि सर ये काटा ये क्यों नहीं काटा। तो आप जब भी करोगे तो दोनों से आंसर हमेशा क्या आएंगे, सेम आए, क्योंकि आपने बैलेंस Assignment problem बना ली है और फिर हम मेथड टू मेथड सोल्व कर रहे हैं तो आपके आंसर हमेशा मैच करेंगे। तो कोई भी करोगे तो ये करोगे तो ये भी आपके पास सही है, ये वाला करोगे तो ये वाला भी आपके पास सही है। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हो क्या कॉस्ट। तो ये हो गया आपके पास इंक्रीज इन प्रोडक्शन का क्वेश्चन। तो ये आपके पास टोटल Assignment problem है। अब आपके पास जो भी नोट्स के अंदर Assignment problem दी हुई है उसके क्वेश्चन सोल्व करके देखोगे, सारे जो भी टाइप है मैंने सारी करा दी है, कोई टाइप ऐसी नहीं है कि जो आपके नोट्स से बाहर बची हुई है जो मैंने नहीं कराई है। नेक्स्ट हम करेंगे ट्रांसफॉर्मे-, ट्रांसफॉर्मेशन प्रॉब्लम, जो कि एक सिंपल सा टॉपिक है आपका और इजी टॉपिक है।